नमस्कार, मैं हूं यूएसपी सर और Hindi Highway में आप सबों का स्वागत है। अपने पिछले वीडियो में मैं अब तक हिंदी कहानी, हिंदी उपन्यास, हिंदी नाटक तथा हिंदी निबंध के उद्भव और विकास के बारे में आपको बता चुका हूं। आज मैं Hindi Aalochna Ka Udvab तथा विकास के बारे में आपको बताने जा रहा हूं। इसे अच्छी तरह से समझने के लिए आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। तो अब मैं विषय वस्तु पर आता हूँ। हिंदी का आलोचना शब्द संस्कृत के लोचरी धातु यानी शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है देखना। किसी वस्तु या रचना की सम्यक व्याख्या या मूल्यांकन करना ही आलोचना कहलाता है। हिंदी में आलोचना के लिए कई शब्दों का प्रयोग होता है, जैसे समालोचना, समीक्षा आदि। अंग्रेजी में आलोचना के लिए क्रिटिसिज्म शब्द का इस्तेमाल होता है। Hindi Aalochna का उद्भव रीतिकाल से माना जा सकता है। इस काल के केशव, देव, मतीराम, चिंतामणि, कुलपति आदि कवियों ने अलंकार, रस, पिंगल आदि पर अपनी लेखनी चलाकर सैद्धांतिक आलोचना की नींव डाली। जहाँ तक हिंदी आलोचना के उद्भव और विकास की बात है, हम इसे चार युगों में बांटकर देख सकते हैं। पहला युग है भारतेंदु युग, दूसरा द्विवेदी युग, तीसरा शुक्ल युग और चौथा है शुक्लोत्तर युग। अब हम एक एक करके इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले अब भारतेंदु युग के बारे में जानें। Hindi Aalochna का उद्भव भारतेंदु युग से माना जाता है। भारतेंदु की आलोचनात्मक कृति नाटक का प्रकाशन सन अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। इस आलोचनात्मक ग्रंथ में संस्कृत, हिंदी तथा यूरोप के नाटक साहित्य के विकास पर प्रकाश डाला गया है तथा अपने समकालीन नाटकों की भी समीक्षा की गई है।
इसी काल में लल्लू जी की टीका लाल चंद्रिका प्रकाशित हुई, जिसमें बिहारी सतसई की समीक्षा की गई। भारतेंदु जी के नाटक रचना के साथ साथ बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन ने संयोगिता स्वयंवर की आलोचना की। संयोगिता स्वयंवर लाला श्रीनिवास द्वारा लिखा गया ऐतिहासिक नाटक था। इस काल की आलोचना को तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला, रीतिकालीन लक्षण ग्रंथों की परंपरा की सैद्धांतिक आलोचना। दूसरा, ब्रजभाषा तथा खड़ी बोली में लिखी गई टीकाओं के रूप में आलोचना। और तीसरा, इतिहास ग्रंथों तथा कवि परिचय के रूप में लिखी गई आलोचना। इसी काल में बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, बालकृष्ण भट्ट तथा प्रताप नारायण मिश्र आदि के अनेक लेख में आलोचना का रूप देखा जा सकता है। अब हम दूसरे युग यानी द्विवेदी युग के बारे में जानें। द्विवेदी युग तक आते आते हिंदी आलोचना को नई दिशा प्राप्त हुई। इस युग की आलोचना को पांच वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला वर्ग है शास्त्रीय आलोचना। इस वर्ग में लक्षण ग्रंथों की परंपरा है जो रीति काल से चली आ रही थी। इसी प्रकार की आलोचनाओं में महाराज प्रताप नारायण सिंह का रस कुसुमाकर, जगन्नाथ भानु का काव्य प्रभाकर, लाला भगवान दीन की अलंकार मंजूषा आदि उल्लेखनीय हैं। दूसरा वर्ग तुलनात्मक आलोचना का है। तुलनात्मक आलोचनाओं में पद्म सिंह शर्मा द्वारा की गई बिहारी तथा दाद का तुलनात्मक अध्ययन, लाला भगवान दीन और कृष्ण बिहारी मिश्र ने देव और बिहारी की तुलनात्मक आलोचना की। तीसरे वर्ग में परिचयात्मक आलोचना है। इस आलोचना के अंतर्गत मिश्रबंधु विनोद में कवियों के जीवन वृत्तों के साथ साथ उनके काव्य संबंधी गुण और दोषों की ओर संकेत किए गए हैं। चौथा है अनुसंधान परक आलोचना। इसके अंतर्गत श्याम सुंदर दास, राधा कृष्ण दास रत्नाकर तथा सुधाकर द्विवेदी ने शोधपरक लेख लिखे जो नागरी प्रचारिणी पत्रिका में प्रकाशित होते रहे। पांचवा है व्याख्यात्मक आलोचना। ऐसी आलोचनाओं में बालकृष्ण भट्ट द्वारा की गई नील देवी, परीक्षा गुरु, संयोगिता स्वयंवर आदि गंभीर आलोचनाएं लिखी गई।
अब तीसरे युग के बारे में यानी शुक्ल युग के बारे में जानें। वास्तव में हिंदी आलोचना का पूर्ण रूप इसी युग में निखर पाया, क्योंकि इसी काल में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आलोचना साहित्य को पूर्ण प्रतिष्ठित किया। उन्होंने सैद्धांतिक और व्यावहारिक दोनों प्रकार की आलोचनाएं लिखी। रसमीमांसा उनका सैद्धांतिक समीक्षा संबंधी ग्रंथ है। जायसी ग्रंथावली की भूमिका, हिंदी साहित्य का इतिहास, गोस्वामी तुलसीदास, चिंतामणि आदि शुक्ल के उल्लेखनीय समीक्षा ग्रंथ हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अतिरिक्त बाबू गुलाब राय, चंद्रबली पांडेय, पीताम्बर दत्त बड़थवाल, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर जगन्नाथ शर्मा, लक्ष्मी नारायण सुधांशु, डॉक्टर नगेंद्र आदि इस युग के प्रमुख आलोचक हैं। अब अगले युग की बात करें यानी शुक्लोत्तर युग। शुक्लोत्तर युग में हिंदी आलोचना का विकास तेज गति से हुआ। इस काल की आलोचना को भी चार वर्गों में बांटकर देखा जा सकता है। पहला, ऐतिहासिक समीक्षा। इस आलोचना के अंतर्गत आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, सूर साहित्य, कबीर आदि आलोचनात्मक ग्रंथ लिखे। इसके अलावे डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, डॉक्टर भगीरथ प्रसाद मिश्र ने हिंदी काव्य शास्त्र का इतिहास तथा हिंदी साहित्य उद्भव और विकास आदि आलोचनात्मक ग्रंथ लिखे। दूसरा है सैद्धांतिक समीक्षा। इस समीक्षा के अंतर्गत डॉक्टर गुलाब राय ने सिद्धांत और अध्ययन, काव्य के रूप, हिंदी नाट्य विमर्श, डॉक्टर नगेंद्र ने रीतिकाल की भूमिका, भारतीय काव्य शास्त्र की भूमिका, रस सिद्धांत, काव्य बिंब, अरस्तु का काव्यशास्त्र, आचार्य बलदेव उपाध्याय ने भारतीय साहित्य शास्त्र तथा डॉक्टर राममूर्ति त्रिपाठी ने भारतीय साहित्य, रस विमर्श आदि आलोचना ग्रंथ लिखे।
तीसरा है व्यावहारिक समीक्षा। व्यावहारिक आलोचकों में आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी का स्थान सर्वोच्च है। इन्होंने हिंदी साहित्य बीसवीं शती, आधुनिक हिंदी साहित्य, नया साहित्य नए प्रश्न, जयशंकर प्रसाद, सूरदास आदि आलोचनात्मक ग्रंथ लिखे। अन्य आलोचकों में आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर विनय मोहन शर्मा, डॉक्टर सत्येंद्र, डॉक्टर हरवंश लाल वर्मा, डॉक्टर त्रिगुनायत आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। चौथा है वैज्ञानिक समीक्षा। वैज्ञानिक समीक्षाकारों में डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त का नाम सबसे पहले लिया जा सकता है। इन्होंने तुलसीदास, वीसलदेव रासो, पद्मावत, चांदायन, मृगावती, कबीर ग्रंथावली आदि का पाठ शोधन कर अपनी वैज्ञानिक दृष्टि का परिचय दिया। अन्य आलोचकों में doctor Bhagirath Mishra, doctor Krishnalal, doctor Lakshmi Sagar Varshney, doctor Savitri Sinha, doctor Satyendra, doctor Bholanath Tiwari आदि के नाम प्रमुखता से लिए जा सकते हैं। आधुनिक साहित्य और नई कविता के आलोचकों में doctor Indranath Madan, doctor Namvar Singh, doctor Jagdish Gupt आदि के नाम महत्वपूर्ण हैं। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि Hindi Aalochna Ka Vikas नए नए क्षेत्रों में और नए नए रूपों में हो रहा है। साहित्य संदेश, आलोचना, माध्यम, लहर, कल्पना, नई धारा आदि पत्रिकाओं ने भी हिंदी आलोचना के विकास में बहुत सहयोग दिया है। अभी आप हिंदी आलोचना के उद्भव और विकास के बारे में जान रहे थे। आज के विषय वस्तु को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। अगले वीडियो में फिर आपसे जल्द ही मुलाकात होगी। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।